एक बार मुल्ला नसीरुदीन ने एक आदमी से कुछ उधार लिया था, मुल्ला समय पर उधार चुका नहीं पाया और उस आदमी ने इसकी शिकायत बादशाह से कर दी, बादशाह ने मुल्ला को दर्बार में बुलाया. मुल्ला बेफिकरी के साथ दर्बार पहुचा, मुल्ला के दर्बार पहुचते ही वह आदमी बोला बादशाह सलामत, मुल्ला ने बहुत महीने पहले मुझसे पांच सो दीनार बतौर कर्ज लिये थे और अब तक नहीं लोटाए, मेरी आप से दरखवास्त है कि बिना किसी दे काने का इरादा भी रखता हूँ, अगर जरूरत पड़ी तो मैं अपनी गाय और घोडा दोनों बेच कर भी इनका उधार चुकाऊंगा, कभी वह आदमी बोला यह जूट कहता है, हुजूर इसके पास न तो कोई गाय है, और नहीं कोई घोडा, अरे इसके पास न तो खाने को है, और नहीं एक फूटी कोडी है, इतना सुनते ही मुल्ला नसीरुदीन बोला जहंपना, जब यह जानता है कि मेरी हालत इतनी खराब है, तो मैं ऐसे में जल्दी इसका उधार कैसे चुका सकता हूँ, जब मेरे पास खाने को ही नहीं है, तो मैं उधार डूंगा कहां से बादशाह ने यह सुना तो मामला रफात्फा कर दिया, अपनी हाजिर जवाबी से मुल्ला नसीरुदीन एक बार फिर बच निकलने में काम्याब हो गया हुआ बार ऑजर बुका उपक है, जो कि यह एक बार बुका झांपू निकलने में काम्स कूँ सक wrestle है नहीं है? झाल झाल